तो हमने slip knot बना लिया, अब इसके बाद हम साथ चेन बनाएंगे चेन हम धीला बनाएंगे ताकि हमें आगे बुन्ने में करशनाई नहों चेन हम धीला धीला बनाएंगे और हम एक दो चेन एक्स्ट्रा रखेंगे ताकि बुन्ते समें हमें कुई प्रॉब्लम नहों जो चेन बढ़ जायागा उसे हम बाद में खुल सकते हैं लेकिन अगर हम चेन कम पढ़ जाया तो फिर वापस हमें पूरा खुलना पड़ेगा है इसलिए हम 62 चेन बनाएंगे तो हमने 62 चेन बना लिया है अब हम दो चेन और बनाएंगे और पहले वाले चेन को छोड़कर दूसरे वाले में हम ऐसे स्लिप इस्टिस बना लेंगे अब दो चेन बनाएंगे और प्रत्य चेन में हमें डबल कुरूश्या करना है यह हमारा एक हो गया अब इसको छोड़कर नेक्स्ट वाले में दो तीन जार पाच चे जार आट नौ और दस तो हमने दस डबल कुरूश्या बना ले लागा अब हम दो चेन लेंगे और फिर अगले वाले में हम डबल कुरूश्या बनाएंगे तो यह हमारा फ्रंट पार्ट हो गया और अब नेक्स्ट हम दस डबल कुरूश्या वापस बनाएंगे तो यह एक हो गया दो तो यह हमारा अस्तिन का पोर्शन हो गया दस यह हमारा front portion है, यह 10 आस्तिन का portion है, फिर हम दो chain बनाएंगे और next वाले chain में हम वापस double crochet करेंगे, यह हमारा divider हो जा रहा है, यह यह corner हो जा रहा है, और फिर अब हम हमारा यह back part है, इसमें हम 20 chain बनाएंगे, एक बन गया, दो, तो 20 chain बनाके मैं आपको दिखाते हूँ, तो हमने 20 double crochet बना लिया, यह हमारा back part का portion है, अब फिर हम 2 chain बनाएंगे, और next वाले chain में हम double crochet बनाएंगे, यह हमारा एक हो गया, अब यह हमारे दूसरे आस्तिन का portion बन रहा है, एक हो गया, दस हमें बनाना है, दो, चेन धीला रहने से, देखिए, आसानी से हुक उसमें चला जा रहा है, यदि हम tight बनाएंगे, चेन tight बनाएंगे, तो हमें बनाने में बहुत परिशानी हो गया, देखिए हमने, यह पाचवा हो गया, छे, साथ, आठ, नो, और दस, तो यह हमारे दूसरे आस्तिन का portion हो गया, अब फिर हम दो चेन बनाएंगे, और दस डबल करोश्या बनाएंगे, जो हमारे फ्रंट का portion रहेगा, तो देखिए friends हमने 10 double crochet बना लिया ये second front का हो गया तो मैं दिखाती हूँ आपको तो देखिए friends ये इस तरह बन के त्यार हुआ है ये front part, आस्तिन, back, आस्तिन और second front part और ये जो chain बचा है इसे हम बाद में खोल देंगे तो हमारा first round बन के त्यार हो गया अब हम second round बनाएंगे तो इसके लिए हम तीन chain बनाएंगे इसे हम बाद में खोल लेंगे तीन chain बनाएंगे, एक, दो, तीन ये हमारा एक double crochet count होगा फिर हम एक बल लेंगे और देखिए इस क्या तो हमने बना लिया अब next वाले पे हम double crochet बनाएंगे तो ये दो हुआ, तीन प्रतेक double crochet पे हमें double crochet बनाना है तो हमारा दस double crochet था और हम वापस दस double crochet बना लेंगे तो देखिए फ्रांस हमने दस double crochet बना लिया अब ये हमारा हम वी के पास आगे हैं तो एक बल लेंगे और इस वी में हमें दो double crochet बनाना है ये एक हमने बनाया अब इधर की तरफ 11 हो गए फिर दो चेन बनायेंगे और एक और double crochet बनानेंगे अब इस तरह देखिए यहाँ पे हमारे फंदे बढ़ने शुरू हो गया है अब यहाँ पे हमने वी पे बना लिया अब प्रतेक double crochet के उपर हमें double crochet बनाना है तो आज तिन में भी 10 double crochet था यानि कि हमें 10 double crochet बना लेना है तो देखिए फ्रैंस हमने प्रतेक double crochet के उपर double crochet बना लिया है यहाँ भी हमने 10 बना लिया अब फिर हमारे भी आ गया है तो यहाँ पे हमें 2 double crochet बनाना है बल लेंगे एक double crochet बनाएंगे यह हमारे आज तिन में count होगा फिर दो chain बनाएंगे और फिर दूसरा double crochet यह हमारा divider है एक double crochet इधर आ गया एक double crochet इस side में आ जाएगा back में और हमारे फंदे बढ़ने शुरू हो जाएंगे अब back में 20 double crochet है तो हम प्रते पर एक एक double crochet बना लेंगे तो इसी तरह देखिए वी में हमें 2 double crochet बनाना है एक double crochet बनाने के बाद 2 chain फिर इसी में एक और double crochet इस तरह यह बढ़ता जाए रहा तो मैं कुछ line बना के आपको दिखाते हूँ यह friends मैंने 5 line बना लिया है अब आपको अच्छी तरह स्पस्थ हो रहा होगा यह दोनों front part है यह दोनों आस्थिन और यह back इसको हम ऐसे fold कर लेते हैं देखिए एकदम easy design है beginners friendly जिसे भी रोश्या चलाने आता हो वो इसे आसानी से बना सकता है तो हमने 5 line complete कर लिया है हर line के साथ एक फंदा बढ़ रहा है फ्रंट में एक फंदा और हमारे आस्थिन में दो फंदे एक फंदा इस side से एक फंदा इस side से और बैक में भी दो फंदे बढ़ेंगे एक इस साइट से एक इस साइट से और फ्रंट में सिर्फ एक फंदा बढ़ेगा तो हमने 10 फंदे से शुरू किया था तो 10 यह 11 फिर 12 फिर 13 यह 14 इस समय यहां पे 14 डबल कुरूशिया है यहां पे 10 था तो चार इधर से बढ़ा चार इधर से बढ़ा यानि यहां पे 18 डबल कुरूशिया है इस तरह हमारे फंदे इंक्रीज होते चले जा रहा है तो हमने 5 लाइन बना लिया है हर बार नया लाइन शुरू करने के लिए हमें 3 चेन बनाना होगा एक दो तीन और यह एक डबल कुरूशिया काउंट होगा तो हम हमारा यह वाला डबल कुरूशिया इसके लिए यह हो गया अब हम एक बल देंगे और नेक्स्ट वाले में यानि देखिए इस दूसरे वाले में हम एक डबल कुरूशिया बनाएंगे और फिर जितने डबल कुरुशिया हैं सब पर एक एक डबल कुरुशिया बनाते चले जाएंगे तो ये हमारा छठा राउंड चल रहा है छठा राउंड चल रहा है तो मैंने 14 डबल कुरुशिया बना लिया अब फिर ये वी आ गया तो यहां पर हमारा दो डबल कुरुशिया बनेगा एक डबल कुरूशिया बनाने के बाद फिर दो चेन फिर इसे में एक और डबल कुरूशिया तो यानि इधर की तरफ 15 हो गया और फिर ये जो है दूसरी साइट का एक फंदा बढ़ गया तो इसी तरह ये छठा रो चला है आठ रो बना के मैं आपको दिखाती हूँ आर्ट लाइन बना के मैं आपको दिखाते हूँ यहाँ ध्यान दीजे फ्रेंट ये हमारा फ्रेंट साइट है तो देखें ये हमने इस डबल कुरूशिया में डबल कुरूशिया कर लिया अब आपको याद होगा कि हमने जब स्टार्ट किया था तो तीन चेन बनाया था और इ मेंधे हम इसमें नहीं बनाएंगे यानि इस चेन में नहीं बनाएंगे तो हमारा एक δबल करोशिया कम हो जाएगा한데 इन ignoring यह एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नौ ग्यारा लारा 13 14 और 15 हो गया और लाइन देखिए यह हमारा छटा लाइन है हमने 10 से शुरू किया था तो 10 पहली लाइन में 10 अगली लाइन में 1 बढ़ गया तो यहां 11 फिर 1 बढ़ा 12 फिर 1 बढ़ा 13 एक बढ़ा 14 और 6 लाइन में 15 तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा अब फिर देखिए हम 3 चेन बनाएंगे और इसे 1 डबल कुरूशिया काउंट करेंगे अब एक बल लेंगे और नेक्स चेन में हम डबल कुरूशिया में हम बनाएंगे देखिए इसकी जगह हमने यह बना लिया अब हम इसको स्किप करके यहां से एक डबल कुरूशिया बनाएंगे तो लोटते वक्त हमें इसमें भी एक डबल कुरूशिया बनाना होगा और इस चेन में भी एक डबल कुरूशिया बनाना होगा वरना हमारे डबल कुरूशिया कम होते जाएंगे इस बात को आप ध्यान रखिए गा और फिर बनाना बहुत ही आसान है सात्वा राूंड है हर एक डबल करोशिया में एक डबल करोशिया वी पर हमें वी बनाना है जिससे दोनों साइड में एक एक डबल करोशिया बढ़ जाएगा तो लाल मैं आठ लाइन बना के आपको दिखाते हूँ तेक ये फ्रेंट्स आठमा रोग आठमा लाइन कम्प्लीट हो गया है और इस समय फ्रेंट पे 17 फंदे हैं 10 फंदे थे और इस समय बढ़के 17 फंदे हो गया है और यहाँ पे 14 फंदे बढ़े हुए है आस्तिन में 14 फंदे बढ़े हुए है 10 थे और 14 बढ़ गया यानि यहाँ 24 हो गया है और 14 फंदे हमारे बैक में भी बढ़े हुए 20 थे 14 बढ़ गया यानि यहाँ पे 34 फंदे हो गया है और यह देखिए यह हमारा आस्तिन है यह फ्रेंट है और यह बैक है अब हम दो लाइन और बनाएंगे, आच लाइन हमने बना लिया है, दो लाइन और बनाएंगे, यानि कि दस लाइन कम्प्लीट करेंगे, तो दस लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए फ्रेंट्स हमने दस लाइन तयार कर लिया और ये इस तरह बनके त्यार हुआ है। अब 9 ऐ दोनों फ्रेंट में बढ़ गया है। और 18 ऐ दोनों भाक मेंThis Key दस फंदे थे 18 फंदे बढ़ गया तो 28 फंदे यहां पे हो गया आस्तिन में और 20 फंदे थे 18 बढ़ गया तो 38 फंदे बैक में हो गया और इसे हम फोल्ड करें तो यह ऐसे बनके त्यार हुआ है और इस समय इसकी इसकी लंबाई है देखिए यह साधे 4 इंच के आसपास तो देखिए फ्रेंट्स यह हमारा 11 लाइन है तीन चेन हम बनाएंगे और फिर इस डबल करोशिया को छोड़कर अगले डबल करोशिया से हम प्रत्य डबल करोशिया पर एक डबल करोशिया बनाते हुए हम वी के पास पहुँचेंगे तो वी तक पहुँचके मैं आपको बनाएंगे एक दो तीन चार पांच तो पांच चेन बनाएंगे पूरे आस्टिन को हम स्किप करके दूसरे वी के पास पहुँचेंगे और यहां पे एक हम डबल करोशिया बनाएंगे अब यह हमारा आस्टिन देखिए अलग हो गया फिर हम बल लेंगे और प्रत्तिक डबल करोशिया पर डबल करोशिया बनाते हुए हम इस वी के पास पहुँचेंगे तो वी के पास पहुँचके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रांट्स हमने बैक के सभी डबल करोशिया पर डबल कर लिया है और अब हम वी के पास पहुँचे हैं तो यहां पर हम एक डबल करोशिया करेंगे फिर पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और पूरे आस्तिन पोशिया को हम स्किप कर देंगे और दूसरे वी के पास पहुचेंगे बल लेंगे और यहां पर एक डबल करोशिया बनाएंगे इसके बाद प्रतेक डबल करोशिया पे डबल करोशिया बनाते हुए हम फ्रंट के पार्ट को पूरा करेंगे तो मैं बना के आपको दिखाते हूं तो देखिए friends हमने 11 line complete कर लिया अब फिर हम तीन चेन बनाएंगे और यहां से पलट लेंगे पर एक पहले बाले डबल कोरोशिया को सिक्प करके दूसरे बाले से हम बनाना शुरू करेंगे पर एक डबल कोरोशिया में हम एक एक डबल कोरोशिया बनाते हुए वी के पास पहुंचेंगे तो यहाँ पहुंचके मैं आपको दिखाते हूं front part के सभी डबल कुरशया पे हमने डबल कुरशया कर लिया अब हम इन chain के पास आ गया है तो यहाँ पे हम 5 डबल कुरशया बना लेंगे 1 2 तीन चार और पाच और फिर देखिए हम दूसरे सीरे पर आ गया है तो अब यहां पर प्रतिक डबल कुरुश्या पर डबल कुरुश्या बनाते हुए हम लाइन को कम्प्लीट कर लेंगे यह हमारा बैक पॉश्चन पर आ गया है अब देखिए यह हमारा इस तरह बन के तियार हुआ है यह हमारा आस्तिन है ऐसे बना है बैक पॉश्चन के सभी डबल कुरुश्या पर डबल कुरुश्या कर लिया है और अब हम इन पाच चेन के पास पहुँचा हैं तो बल लेंगे और प्रतिक चेन में हमें एक डबल एक, दू, तीन, चार, और यह हो विया, पांच, और अब फिर प्रतेक डबल कुरुश्या पे, डबल कुरुश्या करते हुए, फ्रन पार्ट को भी हम कम्प्लीट कर लेंगे, और फिर यह जो हमने चेन, तीन चेन बनाया था, और इसे फिर्स डबल कुरुश्या काउंट किया था, इस पर भी हम एक डबल कुरुश्या बना लेंगे, बेबी फ्राग का चूली बन के त्यार है, तो आशा है आपको पसंद होगा, यदि आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज लाइक कर दीजे, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं, तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, अपने दोस्तों और जिस्तेदार में इसे शेयर कर देजिए थेंक्स फर वाचिंग